प्रधानमंत्री ने बिम्स्टेक सम्मेलन में कहा, क्षेत्रीय सुरक्षा को प्राथमिकता देना अनिवार्य, सहयोग बढ़ाने पर दिया जोर। प्रधानमंत्री के परीक्षा पे चर्चा कार्यक्रम में बिलासपुर के दो विद्यार्थी होंगे शामिल। देश में अब तक एक सौ तिरासी करोड़ उन्यासी लाख कोविड रोधी टीके लगाए गए। और भिलाई इस्पात संयंत्र में आजादी का अमृत महोत्सव के तहत शिल्पकला पर राष्ट्रीय कार्यशाला का हो रहा है आयोजन। नमस्कार, आप देख रहे हैं दूरदर्शन समाचार। मैं हूँ मनीष अहलूवालिया और अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बंगाल की खाड़ी को संपर्क, समृद्धि और सुरक्षा का सेतु बनाने का आह्वान किया है। उन्होंने कहा कि क्षेत्रीय सहयोग विश्व के मौजूदा परिदृश्य में सबसे बड़ी प्राथमिकता बन गया है। आज बिम्स्टेक शिखर सम्मेलन को वर्चुअली संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री ने कहा कि यूरोप के हाल के घटनाक्रम ने अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था की स्थिरता पर कई सवाल उठाए हैं। उन्होंने कहा कि बिम्स्टेक क्षेत्रीय सहयोग को और अधिक सक्रिय करना अब महत्वपूर्ण हो गया है। श्री मोदी ने कहा कि यह क्षेत्र वर्तमान वैश्विक चुनौतियों से अछूता नहीं रह सकता। श्री मोदी ने यह भी कहा कि बिम्स्टेक समूह की संस्थागत रूपरेखा मजबूत करने के लिए इसका चार्टर अपनाया जा रहा है। बिम्स्टेक की स्थापना का ये 25वां वर्ष है। प्रधानमंत्री ने कहा कि इस महत्वपूर्ण शिखर सम्मेलन के परिणाम बिम्स्टेक के इतिहास में स्वर्णिम अध्याय के रूप में लिखे जाएँगे।
इतिहास में एक स्वर्णिम अध्याय लिखेंगे। एक्सेलेंसी, पिछले दो सालों के चुनौतीपूर्ण माहौल में राष्ट्रपति राजपक्ष ने बिम्स्टेक को कुशल नेतृत्व दिया है। सबसे पहले मैं उनका अभिनंदन करता हूँ। आज के चुनौतीपूर्ण वैश्विक परिप्रेक्ष्य में से हमारा क्षेत्र भी अछूता नहीं रहा है। हमारी अर्थव्यवस्थाएँ, हमारे लोग अभी भी कोविड 19 पेंडेमिक के दुष्प्रभावों को झेल रहे हैं। पिछले कुछ सप्ताहों के यूरोप के डेवलपमेंट्स ने अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था के स्थायित्व पर प्रश्न चिन्ह खड़ा हो गया है।
इस संदर्भ में बिम्स्टेक क्षेत्रीय सहयोग को और सक्रिय बनाना महत्वपूर्ण हो गया है। हमारी क्षेत्रीय सुरक्षा को अधिक प्राथमिकता देना भी अनिवार्य हो गया है। एक्सेलेंसी, आज हमारे बिम्स्टेक चार्टर को एडॉप्ट किया जा रहा है। एक संस्थागत आर्किटेक्चर की ओर हमारे प्रयासों के लिए एक महत्वपूर्ण कदम है।
सम्मेलन को वर्चुअली संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री ने बिम्स्टेक सचिवालय की क्षमता बढ़ाने पर बल दिया ताकि ये सबकी अपेक्षाओं को पूरा कर सके। उन्होंने सुझाव दिया कि इस लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए एक कार्य योजना बनाई जानी चाहिए। प्रधानमंत्री ने कहा कि भारत इस सचिवालय का संस्थागत बजट बढ़ाने के लिए 10 लाख डॉलर की वित्तीय सहायता उपलब्ध कराएगा। सन उन्नीस में स्थापित बिम्स्टेक एक क्षेत्रीय संगठन है। भारत, बांग्लादेश, भूटान, नेपाल, श्रीलंका, म्यांमार और थाईलैंड इसके सदस्य देश हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज कहा कि इस वर्ष के परीक्षा पे चर्चा कार्यक्रम को लेकर लोगों में उत्साह है। श्री मोदी ने ट्वीट में कहा कि लाखों लोगों ने अपने अमूल्य विचार और अनुभव साझा किए हैं। इस योगदान के लिए उन्होंने विद्यार्थियों, उनके अभिभावकों और अध्यापकों को धन्यवाद दिया। प्रधानमंत्री ने कहा कि वे एक अप्रैल को कार्यक्रम में भाग लेने के लिए काफी उत्साहित हैं। प्रदेश के Bilaspur railway higher secondary school के दो छात्रों को परीक्षा पर चर्चा कार्यक्रम में प्रधानमंत्री से चर्चा के लिए चयनित किया गया है। ये बच्चे भी अपने चयन को लेकर काफी उत्साहित नजर आए।
ज़्यादा उत्सुक हैं और भाग्यशाली भी महसूस करते हैं कि इतने सारे बच्चों में हमारा चयन हुआ। अब एक अप्रैल का बहुत बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं, बहुत बड़ी बात है ये। तो
किस तरह से आपने इस चयन प्रक्रिया में भाग लिया?
आ, इसके लिए ऑनलाइन चयन प्रक्रिया हुई थी, हमने अपना नाम भरा था और उसके बाद मैं तो भूल ही गया था कि ऐसा कुछ हुआ है। फिर बाद में स्कूल की तरफ से हमें जानकारी मिली कि हमारा चयन हुआ है, तो हाँ, आज यहाँ पे।
पहले तो मैं बहुत खुश हूँ, मेरे को मैं बहुत भाग्यशाली हूँ जो मेरे को मौका मिला प्रधान जी से बात करने का मौका।
और क्या आप क्या जहन में है, किस तरीके से क्या पूछेंगे आप उनसे, कुछ जहन में है?
हाँ, मैं परीक्षा पे चर्चा मैं इनसे कुछ सवाल पूछना चाहूँगा।
इन बच्चों के चयन की जानकारी देते हुए रेलवे हायर सेकेंडरी स्कूल के प्राचार्य के के मिश्रा ने बताया कि आगामी एक अप्रैल को आयोजित होने वाले परीक्षा पर चर्चा कार्यक्रम के लिए सीबीएसई द्वारा प्रतियोगिता आयोजित की गई थी, जिसमें अलग-अलग कैटेगरी में निबंध लिखने के लिए कहा गया था और इसी के आधार पर स्कूल के श्रीधर शर्मा और मनीष का चयन हुआ है।
दे रहे थे सारे बच्चे, स्कूल बच्चे, टीचर्स, पेरेंट बहुत लोग अपना रजिस्ट्रेशन कर रहे थे। उसमें कई टॉपिक थे, उस टॉपिक पर 500 वर्ड में, 700 वर्ड में, 1000 वर्ड में कुछ ऐसे लिखना था। उसी के आधार पर वो लोग फिर वहाँ से चयन किए हैं।
कुछ टॉपिक दिया गया था सर?
टॉपिक बहुत सारे, बहुत डिफरेंट टॉपिक थे। कुछ परीक्षा से रिलेटेड थे, कुछ न्यू एजुकेशन पॉलिसी से रिलेटेड थे, कुछ फ्यूचर प्लान से रिलेटेड थे, कुछ कैरियर से रिलेटेड, कई टॉपिक थे। उसमें किसी एक टॉपिक पर ऐसे लिखना था।
गौरतलब है कि आगामी एक अप्रैल को प्रधानमंत्री मोदी परीक्षा पर चर्चा कार्यक्रम के दौरान छात्रों के सभी सवालों के जवाब देने वाले हैं। नई दिल्ली के तालकटोरा स्टेडियम में होने वाले इस कार्यक्रम में देश भर से बच्चे वर्चुअली रूप से भी जुड़ने वाले हैं। वन मंत्री मोहम्मद अकबर ने वन कर्मियों के हड़ताल और जंगलों में लगी आग के बाद वन कर्मियों के एक प्रतिनिधिमंडल के साथ कल बैठक की। रायपुर में हुई इस बैठक में वन मंत्री ने वन कर्मियों की मांगों को जायज ठहराया है और अधिकांश मांगों को पूरा करने का आश्वासन भी दिया है। लेकिन वन कर्मियों का कहना है कि जब तक लिखित में आदेश नहीं मिल जाता तब तक वे अपना आंदोलन जारी रखेंगे। वहीं वन मंत्री ने कहा कि वन कर्मियों की ज्यादातर मांगें मान ली गई हैं, लेकिन कुछ मुद्दों पर कैबिनेट की सहमति की भी जरूरत है।
मांगों को समझने के बाद कुछ एक मांग तो ऐसे हैं कि वो परीक्षात्मक मतलब प्रक्रिया में त्रुटि के कारण रुका हुआ है। तो अधिकांश मांगे मानने लायक है और जिसके बारे में सहमति बनी है। उन लोगों से ये अनुरोध भी किया गया है कि आप अपने स्ट्राइक को अब समाप्त कर लें और जो भी निर्णय हुआ है उसका क्रियान्वयन जल्दी से जल्दी हो जाए। कुछ एक मामले ऐसे हैं जो मंत्रिमंडल तक जाएगा, कैबिनेट में।
आपको बता दें कि प्रदेश के वनकर्मी पिछले नौ दिनों से अपनी मांगों को लेकर हड़ताल पर हैं और इस दौरान राज्य के जंगलों में आग लगने की घटनाएँ भी सामने आ रही हैं। इसमें सर्वाधिक बस्तर और सरगुजा संभाग के जंगलों में आग लगने की सूचना मिली है। बात कर लेते हैं कोविड की। राष्ट्रीय कोविड टीकाकरण अभियान के अंतर्गत देश में अब तक एक सौ तिरासी करोड़ उन्यासी लाख कोविड रोधी टीके लगाए जा चुके हैं। स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय ने बताया है कि कल 23 लाख से अधिक वैक्सीन की डोजेस दी गई हैं। मंत्रालय के अनुसार 12 से 14 वर्ष की आयु के बच्चों को एक करोड़ उनचास लाख टीके लगाए गए हैं। मंत्रालय ने बताया कि स्वास्थ्य देखभाल कार्मिकों और अग्रिम पंक्ति के कार्यकर्ताओं सहित लाभार्थियों को टीके की दो करोड़ अट्ठाईस लाख से अधिक एहतियाती डोजेस भी दे दी गई हैं। इधर प्रदेश में कल नौ हजार तिरालीस सैंपल्स की जांच की गई, जिसमें से 27 व्यक्ति कोरोना संक्रमित पाए गए। इसी के साथ प्रदेश में औसत पॉजिटिविटी दर शून्य दशमलव तीन शून्य प्रतिशत पहुँच गई है। सत्रह जिलों में कोरोना का कोई भी नया मामला सामने नहीं आया है। युवाओं को आजादी के नायकों के बारे में बताने और उससे जुड़ी यादों को संजोने के लिए देश में आजादी का अमृत महोत्सव मनाया जा रहा है। महोत्सव के दौरान देश भर में विभिन्न विधाओं में कार्यक्रम आयोजित किए जा रहे हैं। भिलाई इस्पात संयंत्र भी आजादी का अमृत महोत्सव के तहत शिल्प कला पर राष्ट्रीय कार्यशाला का आयोजन कर रहा है। बीएसपी के अधिशासी निदेशक के के सिंह ने कहा कि ललित कला अकादमी द्वारा राष्ट्रीय स्तर पर की शिल्पकला भिलाई में पहली बार लगाई जा रही है। आठ दिवसीय इस शिल्पकला में देश भर से 20 कलाकार आजादी के महानायकों की प्रतिमाएँ गढ़ रहे हैं।
देश इस समय आज़ादी का अमृत महोत्सव मना रहा है। आज़ादी के उत्सव में सबकी भागीदारी होनी चाहिए और यहाँ पे ये कार्यशाला ललित कला अकादमी के माध्यम से की जा रही है, जिसमें सारे हमारे शिल्पकारों की भागीदारी दिखाई जा रही है और शिल्पकार यहाँ भारत के कोने-कोने से आकर एक साथ रहकर यहाँ पे कुछ ऐसे हमारे स्वतंत्रता से संबंधित जितने लोग हैं, जितनी घटनाएँ हैं, उन पे आधारित शिल्प कला का निर्माण कर रहे हैं।
केवल इतना ही नहीं, इस कार्यशाला में देश भर से आए शिल्पकार लोगों को शिल्पकला का प्रशिक्षण भी दे रहे हैं। प्रशिक्षण प्राप्त करने वाले लोगों का कहना है कि उन्हें कार्यशाला में विभिन्न क्षेत्रों की शिल्पकला एक ही जगह सीखने को मिल रही है।
अलग अलग जगह से हैं तो इनसे सीखने के लिए हमें बहुत सी चीज़ें मिल रही है। हर कलाकार अपनी एक नई कलाकृति निकालता है। किसी की टेक्सचर्स अलग होते हैं, किस कोई अपना संस्कृति के हिसाब से काम करता है, तो हमें हर कलाकार से नई नई चीज़ें सीखने को मिलती है।
शिल्पकला का, का इस कार्यशाला का आयोजन 30 मार्च यानी आज तक किया गया है और जो मूर्तियां तैयार की जाएंगी उन्हें देश के पहले अमृत महोत्सव गार्डन में सजाया जाएगा और ये गार्डन भिलाई में तैयार हो रहा है। आज़ादी के लिए भारत का संघर्ष आधुनिक विश्व के महानतम संघर्षों में से एक है। दूरदर्शन समाचार इतिहास की धारा बदलने वालों की झलक रोजाना आपके लिए लेकर आ रहा है। आज की इस कड़ी में हम बात कर रहे हैं राजस्थान दिवस के बारे में।
प्रत्येक वर्ष 30 मार्च को राजस्थान दिवस मनाया जाता है। राजपुताना को मिलाकर 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास को इस राज्य का गठन हुआ था। राज्य का सबसे बड़ा शहर होने के नाते जयपुर को राजस्थान की राजधानी घोषित किया गया।
देश की आजादी के बाद भारत को एकजुट और संगठित करने का काम सरदार वल्लभ भाई पटेल के नेतृत्व में शुरू किया गया। 17 मार्च 1948 को भारत सरकार ने भरतपुर और अलवर का नेतृत्व संभाल लिया, क्योंकि दंगाग्रस्त इन रियासतों के शासक वहां शांति स्थापित करने में विफल रहे थे। निकटवर्ती क्षेत्र करौली और धौलपुर भी मत्स्य संघ के गठन के लिए साथ आने पर सहमत हो गए।
25 मार्च 1948 को दक्षिण और दक्षिण पूर्व राजपुताना के 10 और क्षेत्र कुशलगढ़, बांसवाड़ा, कोटा, बूंदी, झालावाड़, टोंक, शाहपुरा, प्रतापगढ़, डूंगरपुर और किशनगढ़ भी पूर्वी राजस्थान के नाम से एक अलग संघ के गठन के लिए साथ मिल गए।
या देना मुझे बताएंगे।
इसके बाद 18 अप्रैल 1948 को उदयपुर मेवाड़ भी राजस्थान संघ में शामिल हो गए।
30 मार्च उन्नीस सौ उनचास को चार और राज्य जोधपुर, जयपुर, बीकानेर और जैसलमेर भी इस संघ से जुड़ गए और इस पूरे क्षेत्र को ग्रेटर राजस्थान कहा गया। नीमड़ा और लावा रियासत भी इस एकीकृत समूह में शामिल हो गए। इस तरह से समग्र राजस्थान के गठन के उपलक्ष्य में 30 मार्च राजस्थान दिवस के रूप में मनाया जाता है।
राखी आन बान और शान मारो प्यारो राजस्थान।
15 मई उन्नीस सौ उनचास को मत्स्य संघ ग्रेटर राजस्थान में मिला लिया गया और इस परिसंघ को ग्रेटर राजस्थान के संयुक्त राज्य का नाम दिया गया। सिरोही राज 26 जनवरी 1950 को इस परिसंघ में शामिल हुआ और ये परिसंघ संयुक्त राजस्थान कहलाया।
राज्य पुनर्गठन समिति के प्रस्ताव पर अजमेर मेरवाड़ा क्षेत्र का भी नवंबर 1956 में राजस्थान में विलय हो गया। मध्य प्रदेश की भानपुरा तहसील और गुजरात के अबू तहसील का भी उस समय राजस्थान में विलय हुआ था और इस तरह से वर्तमान के राजस्थान राज्य का उदय हुआ।
गौरतलब है कि आज राजस्थान दिवस है और इस अवसर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी शुभकामनाएँ दी हैं। दूरदर्शन केंद्र रायपुर से प्रसारित होने वाले प्रादेशिक समाचार को आप यूट्यूब पर भी देख सकते हैं। हमारे YouTube channel CHHATTISGARH DD news पर प्रादेशिक समाचार उपलब्ध रहेंगे। यूट्यूब चैनल का लिंक और क्यूआर कोड आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। अपने एंड्रॉयड फ़ोन से क्यूआर कोड स्कैन कर आप CHHATTISGARH DD न्यूज़ लिंक पर जा सकते हैं। इसके अलावा CHHATTISGARH DD न्यूज़ फेसबुक और ट्विटर पर भी उपलब्ध है। और इसी के साथ ये समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।